जो राग आज हम डिस्कस कर रहे हैं उस राग का नाम है raag Kafi. Raag Kafi में हम सात स्वरों का प्रयोग करते हैं। वो सात स्वर हैं सा, रे, ग, म, प, ध, नी। इन सात स्वरों का प्रयोग हम raag Kafi में करते हैं, जिसमें दो स्वर कोमल माने जाते हैं। वो दो स्वर हैं गंधार और निषाद। दैट मीन्स ग और नी इस raag Kafi में कोमल है, बाकी सारे स्वर इसमें शुद्ध प्रयोग किए जाते हैं। अगर हम राग की बात करते हैं तो सबसे पहले जो थाट है, जिस थाट से ये जनित राग बना है, वो थाट की भी बात करते हैं। तो बच्चों, हिंदुस्तानी शास्त्रीय संगीत में दस थाट भातखंडे जी ने बताया है। उन दस थाटों में से एक थाट काफ़ी थाट भी है। अब काफ़ी थाट की पहचान है कि जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया है कि हर थाट में सात स्वर होते हैं, सा, रे, ग, म, प, ध, नी। तो काफ़ी थाट में भी सात स्वर हैं, सारे ग म प ध नी, लेकिन इसमें ग और नी कोमल है। तो काफ़ी थाट से ही का ही जो आश्रय राग है, अब काफ़ी थाट के अंतर्गत बहुत सारे राग आते हैं, जिसमें भीमपलासी भी एक राग है, बहुत फेमस राग है, शाम का राग है भीमपलासी। उसी तरह और भी कई सारे राग आते हैं। तो काफ़ी थाट का जो आश्रय राग है, जिससे जिस यानी जो थाट के स्वर हैं वही सेम स्वर जो राग में प्रयोग किए जाते हैं, उन्हीं को हम आश्रय राग मान, मानते हैं। तो काफ़ी थाट का आश्रय राग ही raag Kafi कहा जाता है। हर थाट के अपने एक आश्रय राग होते हैं। तो raag Kafi में भी सात स्वरों का प्रयोग किया जाता है और इसमें गंधार और निषाद कोमल है, ग और नी कोमल है। उसके बाद जैसा कि सात स्वर है तो इसकी जाति क्या होगी? तो इसकी जाति होगी संपूर्ण संपूर्ण। संपूर्ण संपूर्ण दो बार कहने का मतलब है बच्चों कि एक बार आरोह में सात स्वर जाते हैं हम, सारे ग म प ध नि सा, और वापस लौटते भी है सा नी ध प म ग रे सा। तो जाने में भी सात स्वर, आने में भी सात स्वर, इसलिए इसकी जाति है संपूर्ण संपूर्ण। इस राग का वादी संवादी अगर हम देखें तो इस राग का वादी है पंचम, दैट मीन्स प, और संवादी है षड्ज, दैट मीन्स सा। तो प और सा की संगति इसमें इस राग की को बहुत ही खूबसूरत बनाती है और गंधार और निषाद इसमें कोमल है ही। तो वादी संवादी कहने का मतलब हुआ कि इस राग में जो सबसे ज़्यादा प्रयोग किए जाने वाला स्वर, दो स्वर होंगे, उन्हीं को हम वादी संवादी कहते हैं। तो पंचम और षड्ज इस राग के दो प्रमुख स्वर हैं। जब हम इसकी गायकी करेंगे, जब आलाप करते हैं, बंदिश करते हैं, तो इसमें सबसे ज़्यादा इन दो स्वरों का प्रयोग किया जाता है। अब हर राग के अपने एक गायन समय होता है, जिन पे जिस समय उसको गाया जाता है, गायन समय बनाया गया है। तो raag Kafi के गायन समय की अगर बात करें तो इसे हम रात्रि का द्वितीय प्रहर, मीन्स सात से दस पहला प्रहर होता है रात्रि का, दस बजे के बाद इसको गाया बजाया जाता है, इसलिए इसके गायन समय रात्रि का द्वितीय प्रहर माना गया है raag Kafi का। ठीक है, अब इसकी प्रकृति की बात करें तो raag Kafi एक ऐसा राग है जिसमें थोड़ा बहुत चंचल प्रकृति भी है, नज़ाकत है। तो इसमें raag Kafi को शास्त्रीय संगीत के अलावा उपशास्त्रीय संगीत तथा सुगम संगीत में ज़्यादा प्रयोग किया गया है। अगर हम कहें कि शास्त्रीय संगीत से ज़्यादा प्रयोग उपशास्त्रीय संगीत में हमें सुनने को देखने को मिलता है तो इसमें कोई गलत नहीं है। उपशास्त्रीय संगीत की जैसे ठुमरी है, होरी है, चैती है, कजरी है, बहुत सारी विधाएं उपशास्त्रीय संगीत के अंतर्गत भी आते हैं। तो ख्याल, ख्याल संगीत के अलावा ख्याल में ज़्यादातर हम इसमें विलंबित ख्याल ना गा के, विलंबित ख्याल ना बजा के हम इसमें छोटा ख्याल ही गा, गाते हैं। अगर हम शास्त्रीय संगीत की अगर बात करें तो, शास्त्रीय संगीत की अगर बात करें तो इसमें हम बड़ा ख्याल ज़्यादा आपको सुनने नहीं, कई ऐसे राग हैं जैसे राग खमाज है, तिलंग है, बहुत सारे राग देश हैं जिनमें शास्त्रीय संगीत के अलावा उपशास्त्रीय संगीत तथा सुगम संगीत में भी ज़्यादा हमें सुनने को इस राग के बारे में मिलता है। तो raag Kafi में उपशास्त्रीय संगीत में हम होरी, होरी जैसे फागुन के महीने में होरी गाते हैं तो होरी के लिए ये बहुत ही पेटेंट राग है। इस राग में कई सारी होली, होली की कंपोजिशन हमें सुनने को मिलती है। ठीक है, उसके अलावा सुगम संगीत की जब बात करें तो सुगम संगीत में कई सारे भजन वगैरह इसमें कंपोज किए गए, बहुत सारे और भी कई गाने, गीत, गज़ल, भजन वगैरह इस राग से मिलते जुलते, इस थाट से या इस राग से मिलते जुलते स्वर संयोजन में उसको कंपोज किया जाता है। तो शास्त्रीय संगीत से ज़्यादा इसका प्रयोग उपशास्त्रीय तथा सुगम संगीत में किया जाता है।